तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज का वीडियो है बहुत ही यूजफुल टिप्स लेकर आए हैं, तो देख लेते हैं। देख चलिए क्या है। देखिए ये लिए हैं एक्सपायरी डेट वाला दवाई, तो इसको हम लोग यूज करेंगे। तो चलिए इसको कूट लेते हैं, क्या चीज़ में यूज कर रहे हैं आगे बताते हैं। चलिए इस तरह से कूट लेना है दवाई को। इसके बाद अब इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। देखिए इस तरह से निकालने के बाद देखिए इसी में देखिए कूट दिए अच्छे से। देखिए इसमें पाउडर हो गया है और इसमें डाल लेते हैं। इसके बाद चाहिए पानी, तो पानी डालेंगे इसमें थोड़ा सा, दो चम्मच के करीब डालेंगे। तो पानी देखिए हल्का गुनगुना होना चाहिए, मतलब हल्का सा गर्म होना चाहिए। इसके बाद अच्छे से जो दवाई डाले हैं उसको अच्छे से मिला लेना है। देखिए चम्मच की सहायता से इस तरह से अच्छे से मिलाने के बाद इसमें चाहिए डिटॉल। देखिए हर घर में डिटॉल होता ही है, रखते ही हैं सब लोग, तो डिटॉल डालना है इसमें। तो इसमें डिटॉल डालेंगे एक चम्मच। तो इसका जो खुशबू होता है बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। और जहाँ जहाँ आपके घर में छिपकली मतलब आते हैं या फिर आपका जो गैस के नीचे, रात को हम लोग देख नहीं पाते हैं कि कहाँ कहाँ आते हैं, तो इसमें अभी कॉटन का बॉल रखेंगे या फिर आपके पास छोटा छोटा सूती का, का कपड़ा हो तो उसको काट के इसमें हम लोग डिप करेंगे। देखिए इस तरह से छोटा छोटा बॉल बना के। इसके बाद जहाँ जहाँ छिपकली मतलब और आपको लगता है कि जहाँ छिपकली आते हैं तो आप वहाँ इसको रख सकते हैं। इसका स्मेल बहुत ही मतलब स्ट्रॉन्ग होता है कि छिपकली इसका स्मेल से वो भाग जाते हैं। और सप्ताह में एक बार आप इस इसको चेंज कर सकते हैं, मतलब बना के रख रख दीजिए और जब वो कॉटन सूख जाए तो फिर आप फिर से इसमें भिंगा के रख सकते हैं। जहाँ हम लोग बाथरूम में देखते हैं कि ब्रश वगैरह हम लोग कुलाई रखते हैं तो वहाँ भी आप रख सकते हैं। तो आप आपका जो वहाँ जो भी छिपकली वगैरह कीड़ा वगैरह आते हैं वो नहीं आएंगे। तो देखिए इस तरह से गैस के नीचे रख दीजिए या फिर इसको ऊपर भी एक रख दीजिए। रात में कभी भी मतलब कुछ भी कीड़ा मकोड़े आते हैं तो वो सब भी नहीं आएंगे, कॉकरोच वगैरह। तो चलिए देख लेते हैं दूसरा टिप्स। तो देखिए ये है कैरी बैग। तो इस तरह का हम लोग जो सामान लेके आते हैं इस तरह का कैरी बैग मिलता है। तो हम लोग इसका बहुत ही मतलब यूज़ अलग-अलग है, लेकिन आज सबसे अलग यूज बताएंगे। तो देखिए इसको काट लेते हैं जल्दी से, थोड़ा सा बड़, थोड़ा सा लंबा काटेंगे, चार कोना। तो इसको सफाई में यूज करेंगे। तो किस तरह से सफाई में यूज करेंगे तो आगे बताते हैं। चलिए जल्दी से काट लेते हैं। बहुत सारे आप बना के रख सकते हैं, मतलब इतना अच्छा यूज बता रहे हैं कि आप कभी शायद देखे नहीं हैं। तो चलिए देख लेते हैं। तो इस तरह से आप बहुत सारे काट लीजिए।
तो देखिए बहुत सारा काट लिए हैं इस तरह से। तो अभी एक बॉल ले लेते हैं देखिए। तो इसके बाद चाहिए नींबू। देखिए इस तरह से आप कितना सारा मतलब कपड़ा का मतलब कैरी बैग का कपड़ा काट के रखे हैं उसके हिसाब से ही। तो नींबू का रस लिए हैं देखिए, दो नींबू का। इसके बाद डाल रहे हैं ये है बेकिंग सोडा। इसके बाद इसको अच्छा से मिला लेते हैं देखिए। देखिए सोडा डालते ही कैसा ये झाग निकलने लग गया है। तो इसके बाद डालेंगे शैम्पू। अगर आपके पास शैम्पू, ये शैम्पू नहीं डालना चाहे तो आपके पास विम बार होगा तो उसको डाल सकते हैं लिक्विड वाला, या तो उसको विम बार को ही घिस के भी आप डाल सकते हैं साबुन को भी। तो देख देखिए इसमें हम साब, साबुन नहीं, हम शैम्पू डाल रहे हैं, इसका खुशबू भी बहुत अच्छा आएगा। तो चलिए देख लेते हैं आगे। तो देखिए इसको मिला लेना है अच्छे से इस तरह से। देखिए इस तरह से मिला लेना है। इसके बाद जो भी हम लोग जो काट के रखे हैं कैरी बैग का, देखिए इस तरह से, तो उसको डिप कर देना है इस तरह से। सबको डिप कर देना है थोड़ा देर के लिए। इसके बाद क्या करना है, ये जो कैरी बैग जो डिप करके रखे हैं थोड़ा देर ऐसे ही छोड़ देंगे। इसके बाद निकालते हैं एक ट्रे में, ट्रे में या फिर आप लंबा सा एक कुछ कपड़ा बिछा के उसमें निकाल निकालना है, इसको सुखाना है। तब थोड़ा देर के लिए आपको आधा घंटा या बीस मिनट के लिए आपको पंखा के नीचे ये सबको सुखाना है। देखिए इस तरह से रख रख के हम सुखाएंगे, पंखा के नीचे रख देंगे, बहुत जल्दी धूप में मत सुखाइएगा, पंखा के नीचे सुखाइएगा, जब बहुत जल्दी सूख जाएगा। जो उसका जो जो साबुन हम लोग जो शैम्पू और उसका जो सोडा वगैरह इसमें लगा हुआ है, मतलब उन मतलब इसी कपड़ा में रहना चाहिए। तो देखिए इस तरह से सुखा लिए हैं। देखिए सुखाने के बाद देखिए इस तरह से डब्बा में रखे हैं। देखिए पहले से भी करते हैं तो ये पहले का सूखा वाला है। तो देखिए अभी क्या यूज करते हैं। देखिए इस तरह से जब भी हम लोग साफ़ करेंगे गैस को, गैस चूल्हा को या फिर फ्रिज वगैरह कुछ भी साफ़ करते हैं, तो इस तरह से एक कपड़ा लेना है, मतलब ये कैरी बैग का जो हम लोग बनाए हैं उसको ले लेना है, थोड़ा सा पानी में डिप करना है। इसके बाद आप देखिए किस तरह से साफ़ करना है। देखिए बहुत अच्छा साफ़ होता है इससे, नींबू और सोडा है तो बहुत अच्छा साफ़ हो जाता है। देखिए और आपको मतलब तैला जो जो कैरी बैग का है उसका भी अच्छा से रीयूज हो जाएगा। देखिए इस तरह से एक भीगा कपड़ा से आप पोंछ दीजिए, कितना अच्छे से साफ़ हो जाता है, आप खुद देखिए इस तरह से। तो आप इस तरह से बहुत सारा बना के रखिए और जब भी आपको साफ़ करना हो इसी तरह से आप सब साफ़ कीजिए। और इसको आप बना के मतलब बहुत दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। इसके बाद आप जो किचन में जो डब्बे रहते हैं उस सब में भी देखिए इस तरह से गंदा हो जाता है, उसको भी आप क्लीन कर सकते हैं। देखिए इस तरह से एक एक, एक मतलब एक ले लीजिए कपड़ा, देखिए इस तरह से जो बना के रखे हैं। इसके बाद आप देखिए इसको हल्का सा पानी में डुबा के भिंगा के मतलब इसके बाद आप इस तरह से साफ़ कीजिए। देखिए कितना अच्छे से साफ़ हो जाता है।
इस तरह से अगर आप कहीं बाहर भी जा रहे हैं तो इसको थोड़ा सा बैग में रखे रहिए, कहीं पर आपको मतलब साबुन का ज़रूरत पड़ेगा तो इसका एक थोड़ा सा आप पानी लगा के इसको कर सकते हैं। देखिए किस तरह से उससे गंदा निकाल दिया है। तो इसके बाद आप भींगा कपड़ा से पोंछ दीजिए। देखिए कितना अच्छे से साफ़ हो गया है। इसी तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं। तो I hope ये टिप आपको अच्छा लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी आपको यूजफुल लगता है ना तो आप ज़रूर से वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखिए इस तरह से आप सारे डब्बे को साफ़ कर सकते हैं। एक ही कैरी बैग का टुकड़ा है, देखिए इससे कितने सारे डब्बे साफ़ हो रहे हैं। देखिए तो चलिए देख लेते हैं तीसरा टिप्स। तो चलिए आज केला का छिलका का यूज करके बताते हैं कहाँ कैसे यूज करना है। तो हम लोग जब भी केला खाते हैं तो उसको छिलका फेंक देते हैं या तो फिर पौधा में डाल देते हैं। तो आज आज देखिए मशीन को साफ़ करने के लिए बता रहे हैं। देखिए मशीन इस तरह से हम लोग साफ़ करेंगे ना तो बहुत अच्छा साफ़ हो जाता है, जंक वगैरह भी जल्दी नहीं लगता है। देखिए केला का छिलका ले लेना है और उसमें थोड़ा सा जो मशीन तेल होता है, जो मशीन में हम लोग डालते हैं, उसको डाल लेना है। इसके बाद इस तरह से रब कीजिए। देखिए इस इस तरह से अच्छे से आप इसको साफ़ करने के बाद आप भीगा कपड़ा से हल्का पोंछ देंगे या सूखा कपड़ा से भी पोंछ देंगे तो बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। देखिए इस तरह से आपको करना है। इसके बाद आप कपड़ा से पोंछ दीजिए तो बहुत ही अच्छा मतलब चमक उठता है, बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है और जंक वगैरह भी नहीं लगता है। तो ज़रूर करके ट्राई करके देखिए। तो चलिए चौथा टिप देख लेते हैं। चौथा टिप क्या है। इस तरह का जो लॉन्ग ड्रेस होता है ये सबको अलमीरा में रखना थोड़ा सा मुश्किल होता है। देखिए इसमें स्टोन वगैरह लगे रहता है तो सबके सब कपड़ा के साथ रखना थोड़ा मुश्किल होता है। तो देखिए किस तरह से फोल्ड करेंगे जो रखने में बहुत आसानी होता है और इसको हैंग करके अच्छा से अलमीरा में रख सकते हैं। देखिए वीडियो में जिस तरह से आ, करके बता रहे हैं उस तरह से कीजिए। देखिए हैंगर चाहिए इसके लिए तो इस तरह से हैंगर में घुसाना है तो उस इस तरह से करना है। इसके बाद आप मतलब बहुत कम जगह में अलमीरा में सब जितना भी है आपके पास लॉन्ग ड्रेस या बच्चों का लॉन्ग ड्रेस है उसको आप अच्छे से हैंग करके रख सकते हैं। देखिए इस तरह से। और कुछ लॉन्ग ड्रेस होता है कि उसमें बहुत सारा काम किया होता है तो उसमें वो सब भी ख़राब हो जाता है एक साथ अगर उसको फोल्ड करके रखने में। तो इस तरह से आप हैंग हैंग करके रखेंगे तो मतलब कपड़ा भी बहुत अच्छे से रहेगा और कम जगह में आपका बहुत सारा इस तरह का लॉन्ग ड्रेस आ जाएगा। देखिए इस तरह से देखिए। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आता है वीडियो को तो लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह का वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। तो देखिए इस तरह से आप बहुत सारे कपड़े को अलमीरा में रख सकते हैं। तो thank you video देखने के लिए और लाइक करना मत भूलिएगा।